नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel reading lovers पर। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल वाला आइकन को दबाना न भूलें, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel reading lovers पर। दोस्तों इस वीडियो में हम करेंगे हरियाणा सामान्य ज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है, पहले जो एचएससी क्लर्क का जो एग्ज़ाम हुआ था तेईस नौ दो हज़ार उन्नीस का, उसमें जो है क्वेश्चन पूछे गए थे और इनके जो है आगे भी आने की संभावना रहेगी, क्योंकि एक बार जो क्वेश्चन आ जाते हैं उनकी दोबारा भी आने की संभावना रहती है। और दोस्तों अगर आपने हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो इसे आप ऊपर कोने में आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं और इस वीडियो की जो पीडीएफ है आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी प्राप्त कर सकते हैं। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या जो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर आप तक की जितनी भी वीडियो हैं सभी को आप देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के यमुनानगर को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है कपड़े का शहर, इस्पात शहर, तांबे का शहर या कागज़ के शहर के नाम से। राइट आंसर की अगर बात करें तो ऑप्शन डी जो हमारा यहाँ पर राइट आंसर रहेगा, तो इसे कागज़ के शहर के नाम से भी जाना जाता है। और यमुनानगर जो है ये हरियाणा राज्य के उत्तर पूर्व में स्थित है और जो यमुनानगर शहर है ये कागज़ बनाने के लिए जो बहुत प्रसिद्ध है। जगाधरी, छछरौली और बिलासपुर नामक जो इसकी तीन तहसीलें हैं। और अगर जो है यमुनानगर की अन्य उद्योगों की बात करें तो पेपर जो मेल मिल है इसके लिए इसको जाना जाता है और हथनीकुंड बैराज के लिए इसको जाना जाता है और एशिया की जो सबसे बड़ी सरस्वती शुगर मिल के लिए भी जो है इसको जाना जाता है। कलेसर जो नेशनल पार्क है ये भी जो है यमुनानगर में है। और एक जो है पंचमुखी हनुमान मंदिर के जो बारे में भी पूछ लिया जाता है तो इसका भी संबंध जो है यमुनानगर से रहेगा। और अगर जो है ऑप्शन में यमुनानगर ना ना होकर बिलासपुर दिया गया है तो बिलासपुर जो है राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, चरखी दादरी जिला किस वर्ष में बना? तो ये जो चरखी दादरी जो जिला है ये इनमें से किस वर्ष में बना था? ऑप्शन हमारे दिसंबर 2014, नवंबर 2016, दिसंबर 13 या दिसंबर 2015 में। सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन बी जो हमारा रहेगा नवंबर 2016 में जो चरखी दादरी जिला है ये बना था। और जो चरखी दादरी है ये हरियाणा का जो बाईसवां नंबर का जो है ये जिला बना था। और महाराज जो पृथ्वीराज चौहान है इनके वंशज राजा बिल्हन सिंह ने चरखी नामक स्थान जो है स्थापित किया था, इन्हीं के नाम पर जो है इसका नाम ये पड़ा है। और दोस्तों एच एस सी जो है ये इसमें कई बार जो है जैसे इसमें नवंबर 16 जो आंसर दिया गया है, इसकी जगह जो है 16 नवंबर 2016 को जो है इसका जो है स्थापना मानता है। तो आपने जो है इसको भी नोट कर लेना है कि 16 नवंबर 2016 को जो है चरखी दादरी की जो है स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, H S I I D C ने किस स्थान पर औद्योगिक मॉडल टाउनशिप विकसित किया है? तो ये जो H S I I D C जो है इसने किस स्थान पर औद्योगिक मॉडल को विकसित किया है? ऑप्शन है हमारे हिसार, गुरुग्राम, भिवानी या मानेसर। राइट आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन डी जो है हमारा रहेगा मानेसर। तो मानेसर में जो है इसको विकसित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हैगा, अरावली की पहाड़ी के जो दक्षिणी भाग है इसको स्थानीय रूप से किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है बांगर की पहाड़ियाँ, यमुना की पहाड़ियाँ, मार्शल की पहाड़ियाँ या मेवात की पहाड़ियाँ। यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी रहेगा, इसको मेवात की पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों एक क्वेश्चन तो यहाँ पर यही बन जाता है कि मेवात की जो पहाड़ियाँ है इनका संबंध कौन से क्षेत्र से है? तो ये जो दक्षिणी भाग में ये पाई जाती है। और एक क्वेश्चन ये बन जाता है कि मेवात में पाई जाने वाली पहाड़ियों को किस नाम से जाना जाता है? तो वहाँ पर जो ये अरावली की जो पहाड़ी है इन्हें इस नाम से जाना जाता है। दोस्तों एच एस सी जो है एग्जाम में क्वेश्चन को घुमा फिरा कर जब पूछती है, इसलिए आपको सभी दृष्टि से जो है क्वेश्चन को याद रखना है। ये जो मेवात जो है हरियाणा का जो मुख्य जो है नूह जिला इसका रहेगा और अरावली की जो पहाड़ी है इसका दक्षिणी भाग मेवात की पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट रहेगा हमारा हरियाणा के किस स्थान पर सबसे अधिक वर्षा होती है? ऑप्शन रहेंगे सिरसा, मेवात, हिसार या अंबाला। यहाँ पर अगर हम राइट आंसर की बात करें ऑप्शन डी जो हमारा यहाँ पर राइट आंसर रहेगा, अर्थात अंबाला में जो है सबसे अधिक वर्षा होती है। यहाँ पर जो सबसे अधिक औसत जो वर्षा है ये 45 सेंटीमीटर जो है मापी गई है और सबसे ज़्यादा वर्षा वाला स्थान जो है भारत में मौसिनराम मेघालय में है। और अगर हम अम्बाला को बात करें तो इसे जो है वैज्ञानिक उपकरणों के लिए भी जाना जाता है और सैनिक छावनी के रूप में भी जो है बहुत प्रसिद्ध है और मिक्सी सिटी के नाम से भी इसको जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, हांसी में स्थित जो अलीगढ़ का किला है जो बारहवीं सदी में बनाया गया था, इन्हें किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है कुल्हाड़ी का किला, चाकू किला, लाठी का किला या तलवार का किला। यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा, इसे तलवार के किले के नाम से जाना जाता है। तो ये जो बारहवीं शताब्दी है इसमें हरियाणा के हांसी में अलीगढ़ का किला जो है ये बनाया गया था और यह तलवार के किले के नाम से प्रसिद्ध हुआ है।
नेक्स्ट आएगा पश्चिमी क्षेत्र का कृषि जलवायु क्षेत्र अनुसंधान के केंद्र जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो यहाँ पर जो ये पश्चिमी क्षेत्र है इसका कृषि जलवायु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? ऑप्शन रहेंगे हमारे पानीपत, अंबाला, बावल या हिसार में। राइट आंसर जो है ऑप्शन डी रहेगा हिसार। तो हिसार में जो हरियाणा का कृषि जलवायु और अनुसंधान केंद्र स्थापित है। अगर हम हिसार की बात करें तो यहाँ पर जो चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी है ये बहुत प्रसिद्ध है और गुजरी महल से संबंधित क्वेश्चन भी जो है एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। स्टील सिटी के नाम से इसको जाना जाता है। अगला क्वेश्चन रहेगा सूअरों के सबसे अधिक जो आबादी है ये इनमें से किस स्थान पर पाई जाती है? ऑप्शन रहेंगे सोनीपत, कैथल, सिरसा या अंबाला। सी आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन ए रहेगा सोनीपत। तो सोनीपत जो है एटलस साइकिल के लिए भी बहुत प्रसिद्ध है। यहाँ से भी क्वेश्चन जो एग्जाम में जो पूछे जाते हैं। खुम्बी के मामले में भी जो है सोनीपत को प्रथम स्थान प्राप्त है और सोनीपत में ही जो राई नामक जो स्थान है वहाँ पर खेल स्टेडियम भी बनाया गया है। अगला क्वेश्चन रहेगा हरियाणा जो राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान संस्थान जो है हिसार में किस वर्ष जो है इसको स्थापित किया गया था? दोस्तों एक क्वेश्चन तो यही बन जाता है कि ये जो राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान संस्थान है ये इनमें से किस स्थान पर है, तो इसका संबंध जो है हिसार से रहेगा। और दूसरा क्वेश्चन बन जाता है कि इसे किस वर्ष जो है स्थापित किया गया था। ऑप्शन रहेंगे उन्नीस सौ बयासी, पचासी, छियासी या उन्नीस सौ अट्ठासी में। सी आंसर रहेगा यहाँ पर ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियासी। तो इसको जो है उन्नीस सौ छियासी में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट रहेगा चौबीस अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह को हरियाणा सरकार ने इनमें से कहाँ पर जाए ये संस्कृत विश्वविद्यालय शुरू करने की घोषणा की है। तो यहाँ पर इनमें से कौन सा स्थान है जहाँ पर जो है ये संस्कृत विश्वविद्यालय शुरू करने की घोषणा की गई है? ऑप्शन है हमारे विधानसभा रोहतक, अंबाला या मुंदरी गांव में। राइट आंसर जहाँ ऑप्शन डी रहेगा मुंदरी। तो चौबीस अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह को हरियाणा सरकार ने ये जो मुंदरी जो गांव है यहाँ पर संस्कृत जो विश्वविद्यालय है इसे शुरू करने की घोषणा जो है की है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हरियाणा में जो मटके जो हैं ये चिकनी मिट्टी का प्रयोग करके बनाए जाते हैं, तो इनमें से क्या चीज़ जो है बनाया जाता है? ऑप्शन आएंगे नागोत्सव, मेज, सीढ़ी या चक्कर। राइट आंसर आएंगे ऑप्शन डी। तो हरियाणा में मटके जो है ये चक्कर पर चिकनी मिट्टी का प्रयोग करके बनाए जाते हैं।
नेक्स्ट आएगा हरियाणा की मुख्य खरीफ फसल। ऑप्शन रहेंगे ज्वार, रागी, चावल या गेहूं। सी आंसर रहेगा ऑप्शन सी चावल। तो चावल जो है ये हरियाणा की मुख्य खरीफ फसल है और यह भारत की जो है प्रमुख फसल भी मानी जाती है। भारत में जो सबसे अधिक क्षेत्रफल है इस पर चावल की खेती होती है और भारत में जो पश्चिम बंगाल है इसमें चावल का सबसे अधिक उत्पादन होता है। और इनमें जो करनाल जो है इसे धान के कटोरे के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट आएगा पंचकुला। ये जो पंचकुला जो है IT park किस वर्ष यहाँ पर स्थापित किया गया है? यहाँ पर जो ये IT park है इनमें से किस वर्ष इसको स्थापित किया गया था? ऑप्शन रहेंगे 2008 में, 6 में, 5 में या 4 में। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए 2008 में। तो हरियाणा में जो पंचकुला जिला है यहाँ पर जो चंडीगढ़ जो शहर है ये पंचकुला का एक हिस्सा माना जाता है और 2008 में जो है यहाँ पर जो IT park है ये स्थापित किया गया था। और पंचकुला में जो एचएमटी जो फैक्ट्री है पिंजौर में, यहाँ से भी जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आएगा हरियाणा में जो महेंद्रगढ़ है इनमें से किसके लिए जाना जाता है या किसके लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन रहेंगे लाख की चूड़ियों के लिए, लुंगी, चर्म कार्य या धातु कार्य के लिए। सी आंसर रहेगा ऑप्शन ए हरियाणा में जो महेंद्रगढ़ है ये लाख की चूड़ियों के लिए जाना जाता है और लाख की चूड़ियों के लिए हरियाणा में महेंद्रगढ़ प्रसिद्ध है। यहाँ पर पहले जो पृथ्वीराज चौहान है इनके वंशज अनंगपाल का साम्राज्य था और महेंद्रगढ़ जो है ऐसा पहला जिला है जिसका जो मुख्यालय है महेंद्रगढ़ में ना होकर कहाँ पर है, नारनौल में है। और जो महेंद्रगढ़ है इसे खनिजों के मामले में प्रथम स्थान प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हरियाणा में जो बल्लारपुर पेपर मिल है ये इनमें से कहाँ पर स्थित है? तो ये बल्लारपुर जो पेपर मिल है ये इनमें से कहाँ पर स्थित है? और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है पहले जो एग्जाम हुए उनमें भी पूछे गए हैं और इस प्रकार के क्वेश्चन जो है आगे भी आने की संभावना रहेगी क्योंकि एग्जाम में जो है क्वेश्चन जो एक बार पूछ लिए जाते हैं और दोबारा जो है ज़रूर पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर जो बल्लारपुर जो पेपर मिल है ये इनमें से कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन रहेंगे पानीपत, यमुनानगर, सिरसा या हिसार में। सी आंसर की बात करें ऑप्शन बी जो हमारा यहाँ पर राइट आंसर रहेगा यमुनानगर। तो ये जो यमुनानगर है इसका जो हरियाणा राज्य का एक जिला, ये जो यमुनानगर जो है ये हरियाणा राज्य का एक जिला मुख्यालय है और यमुनानगर में ही जो बल्लारपुर पेपर मिल स्थित है। और 1945 में जो लाला करमचंद जो है इन्होंने इसकी स्थापना की थी।
और यमुनानगर में ही जो हथनीकुंड बैराज है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसे आपने जो है कलेसर उद्यान और पेपर मिल, उसके बाद जो यहाँ पर जो रेलवे जो वर्कशॉप है, यहाँ से भी जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपने जो है इन सभी को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है यमुनानगर के जो जगाधरी है, यहाँ इसमें रेलवे कैरिज एवं वैगन वर्कशॉप किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो यहाँ पर जो ये रेलवे कैरिज वैगन वर्कशॉप इनमें से किस वर्ष स्थापित किया गया था? ऑप्शन है उन्नीस सौ बावन, बहत्तर, उन्नीस सौ बासठ या उन्नीस सौ बयालीस में। सी आंसर की बात करें ऑप्शन ए जो हमारा राइट आंसर रहेगा उन्नीस सौ बावन में। तो हरियाणा में यमुनानगर में उन्नीस सौ बावन में जो है ये जो कैरिज एंड वैगन जो वर्कशॉप है इसकी स्थापना की गई थी। और ये जो क्वेश्चन है पिछला जो क्लर्क का जो एग्जाम हुआ था दो हज़ार उन्नीस में, इसमें क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट आएगा गुजरी महल। तो इनमें से जो गुजरी महल है इसका संबंध इनमें से किसके साथ है? ऑप्शन आएंगे पानीपत, भिवानी, हिसार या सोनीपत। तो ये जो गुजरी महल है ये हिसार में है। तो तेरह सौ चौवन तेरह सौ चौवन जो ईस्वी है इसमें हरियाणा के हिसार में गुजरी महल जो है ये फिरोज शाह तुगलक, ये जो फिरोज शाह जो तुगलक है इनके द्वारा जो है बनाया गया था। और इस किले के अंदर एक दीवारों के बंदोबस्त के बीच हिसार शहर बसा हुआ था, जिसमें चार दरवाजे जो है Delhi gate, Mori gate, Nagauri gate और तलाकी गेट थे। महल में एक मस्जिद है जिसका नाम लाट की मस्जिद है। यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि लाट की मस्जिद कहाँ पर स्थित है, तो इसका संबंध जो है हिसार से रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिसार ये जो हरियाणा जो है इसका कौन सा जिला लोहे के पाइपों के लिए जो है प्रसिद्ध है? ऑप्शन रहेंगे अम्बाला, पंचकुला, हिसार या कुरुक्षेत्र। तो यहाँ पर जो लोहे के पाइप है इसके लिए हिसार को जाना जाता है। सी आंसर ऑप्शन सी जो है यहाँ पर रहेगा। और फिरोज शाह जो तुगलक है इन्होंने तेरह सौ चौवन ईस्वी में जो है इसकी स्थापना जो है की थी और इसे इस्पात का जो शहर है इसके नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों कई बार एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि इस्पात नगरी के नाम से किसे जाना जाता है, तो हिसार को जो है इस्पात नगरी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, कौन सा स्थान वैज्ञानिक और सर्जिकल उपकरणों का सबसे बड़ा उत्पादक है जिस वजह से वह वैज्ञानिक शहर कहलाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा और पहले भी जो है कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पर जो वैज्ञानिक और जो सर्जिकल उपकरण है उसके लिए यहाँ पर उत्पादन होता है, जिसकी वजह से इसे विज्ञान शहर कहा जाता है। ऑप्शन है यमुनानगर, सिरसा, सोनीपत या Ambala. Right answer option D रहेगा अंबाला। तो वैज्ञानिक और जो सर्जिकल उपकरण है इसका जो सबसे बड़ा केंद्र है ये अंबाला शहर है और यहाँ पर जो है ये वैज्ञानिक उपकरण बनाए जाते हैं और इसे वैज्ञानिक शहर के नाम से भी जाना जाता है। मिक्सी सिटी के रूप में भी इसको जाना जाता है और अम्बाला छावनी के रूप में जो है इसको जाना जाता है। अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था उस, उसकी जो शुरुआत है ये यहीं से हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा पीतल नगरी। तो ये जो पीतल नगरी है इसके नाम से इनमें से किसे जाना जाता है? ऑप्शन है सोनीपत, हिसार, पानीपत या रेवाड़ी। तो यहाँ पर जो ये पीतल नगरी है इसके नाम से जो है रेवाड़ी को जाना जाता है। और भारत का जो अंतिम सम्राट था हेमू, ये रेवाड़ी में ही जो है इसका पालन पोषण हुआ था। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के हरियाणा सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, साथ में जो बेल वाला आइकॉन है उसे जरूर दबाएं, जिससे जो आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और दोस्तों हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।